नंबर 66 देखिए, इफ यहाँ पे देखिए ये तीन मैट्रिक्स है प्रोडक्ट में है equal to A, then write the order of matrix A. A का ऑर्डर हमें पूछ रहा है, मैट्रिक्स ए का ऑर्डर क्या होगा ये हमें बताना है, ठीक है। चलिए देखिए, अब अगर मैं यहाँ पर इनके ऑर्डर को लिख दूं, देखो पहले वाले मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है, वन रो है और थ्री कॉलम है। दूसरे वाले मैट्रिक्स का थ्री बाई थ्री ऑर्डर है, तीसरे वाले का थ्री बाई वन ऑर्डर है। तो आप देखो पहले इन दोनों में मल्टीप्लाई करोगे तो इसका ऑर्डर हो जाएगा थ्री बाई वन, इन दोनों से जो मैट्रिक्स आएगा, और ये है वन बाई थ्री, ठीक है। अब देखो अब, अब इसमें और इन दोनों से प्रोडक्ट जो आएगा उसमें, यानी कि इसका ऑर्डर जो थ्री बाई वन आया है, मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका ऑर्डर क्या आ जाएगा, वन बाई वन, यानी कि ए का ऑर्डर क्या हो जाएगा, वन बाई वन हो जाएगा, समझे ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।